इटली के नागरीकों ने उन्हें प्रथम महिला एवंब सबसे युवा प्रधानुते के रुप में चुना। इस आइतिहासिक उपलब्दी पर मैं उन्हें सभी भारत वाज़्चों की और से बहुत-बहुत बधाई और शुबकामनाय देता हूँ। उनके कारभार संभालने के कुछ दिनों बाद ही बाली में G20 समीट के दौरान हमारी पहली बैटक होई थी। Friends, हमारी आज की चर्चाएं बहुती सार्थक और बहुती उप्योगी रही। इस वर्ष भारत और इटली अपने द्वीपक्षिय समंधों की 75 वर्षगांट मना रहे हैं। और इस अवसर पर हमने भारत इटली साजयदारी को स्ट्रेटिक पार्टनर्शिप का दरजा देने का निर्णे लिया है। हमने अपने आर्थिक समंधों को और स्रद्रट करने पर जोड दिया। हमारे मेक इन इंडिया और आत्मंदिर भर भारत अभियान से भारत में निवेश के अपार अवसार खुल रहे हैं। हमने Renewable Energy, Green Hydrogen, IT, Semiconductors, Telecom, Space जैसे क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने पर विशेश जोड दिया। भारत और इटली के बीच एक Startup Bridge की स्थापना की गोषणा आज हम कर रहे हैं, जिसका हम स्वागत करते हैं। Friends, एक और छित्र है, जो दोनों देश एक नया अधाय शुरू कर रहे हैं, और वो है रक्षा सहयोग का। भारत में Defense Manufacturing सेक्टर में, Co-Production and Co-Development के अवसार बन रहे हैं, जो दोनों देशों के लिए लाबदायक हो सकते हैं। हमने दोनों देशों की सेनाओं के बीच नियमित्रूप से Joint Exercise और Training Courses आयोजित करने का भी मिलने लिया। आतंकवाद और अलगाववाद के खिलाप लड़ाई में, भारत और इटली कंदे से कंधा मिलाकर चल नहीं हैं। हमने इस सहयोग को और मजबूत करने पर विस्तार पूर्वक चर्चा किये। Friends, भारत और इटली के बीच सदियों पुराने सांस्कृतिक और पीपल टू पीपल समंद है। हमने वर्तमान समय की आवस्ता का अनवसार इन समंदों को एक नया स्वरूप और नई उर्जा देने पर विचार विमर्ष किया। दोनों देशों के बीच Migration and Mobility Partnership Agreement पर चर्चा चल रही उस पर जो चल रही वारता का विशेश महत्पव है। इस समझोते के सिग्र समापन से हमारे पीपल टू पीपल रिष्ते और सद्रड होंगे। हमने दोनों देशों के उच्च सिक्षा सम्थानों के बीच सहयोग को बढ़ावा देने पर भी बल दिया। भारव पर इटली के समंधों की पच्चतरवी वर्जगाट मनाने के लिए हमने एक एक्शन प्लान बनाने का निर्णे लिया। इससे हम दोनों देशों की विविदता, इतिहास, साइन्स एंड टेक्नलोजी, इनोवेशन, स्पॉर्ट्स और अन्य खेत्रों में उपलब्धियों को वैस्विक पत्रल पर सोकेस कर सकेंगे। प्रेंट, कोविड महमारी और युक्रेन संगर से उत्पन, फूड, फ्यूर और फर्टिलाइजर के क्रैसिस से सभी देश प्रभावित हुए हैं। विकासिल देशों पर इनका विशेश रुप से नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। हमने इस बारे में अपनी साजा, चिंता, व्यक्त की, इन समस्याओं के समाथार के लिए हमने सयुक्त प्रयासों पर बल दिया। भारत की G20 अध्यक्ता में भी हम इस विशे को प्राथिक्ता दे रहे हैं। युक्रेन संगर्ष के शुरुवात से ही भारत ने यस्पस्ट किया है कि इस विवात को केवल डायलोग और डिप्लोमसी के जरिये ही सुल्जाया जा सकता है। और भारत किसी भी सांती प्रक्रिया में योगदान देने के लिए पुर्ण रुप से तयार है। हम इंडो पेसिफिक में इटली की सक्रिय भागिदारी का भी स्वागत करते हैं। यह बहुत खुशी की बात है कि इटली ने इंडो पेसिफिक ओशन इनिशेटिव में शामिल होने का निर्णे लिया है। इससे हम इंडो पेसिफिक में अपना सहयोग बढ़ाने के लिए ठोस विशेओं की पहचान कर सकेंगे। वैश्विक वास्तिपताओं को बहतर तरीके से दर्साने के लिए मल्टी लेटरल इंस्टिटूशन में सुधार आवशक है। हमने इस विशे पर भी विचार विमर्ष किया। एक्सलेंसी, आज शाम आप राइसिना डायलोग में चिपगेस के तौर पर शामिल होगी। वहाँ आपका सम्मोधन सुनने के लिए हम सभी बहुत उत्सुख हैं। आपके इस भारत आत्रा और हमारी उप्योगी चर्चा के लिए आपका आपके डेलिगेशन का बहुत बहुत धन्वाद और भी बहुत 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 धन्यवाद Thank you, sir. Now I call upon Her Excellency, Ms. Yogadina Meloni, President of the Consul of the Minister of the Tender Republic, to deliver her remarks. Ma'am, the floor is yours. Good evening to you all. Let me first of all thank Prime Minister Modi and India as a whole for the wonderful welcome that has been given to us. And this is further evidence of her hospitality which has known the world over, but this is further evidence of the deep friendship that is uniting our respective countries and we are celebrating 75th year of such relations and this has also been proven by the fact that this is my first bilateral visit in this region ever since I took office and we want to further boost this relation and this is the reason why we have decided to turn our partnership in a strategic partnership because we have a very solid relationship. Just let me mention the trade relation. Let me just mention that in terms of trade between Italy and India we have reached the record figure of almost 15 billion euros which we have almost and in two years we have more than double this trade but we firmly believe that we can do even more than that. We firmly believe that the, for instance, reinserting direct flights between India and Italy can facilitate trade and investments and this is a strategic choice that we are making here because as you know the Italian government has decided to project in Australia. We are making a lot of intense activism as they are getting into the Mediterranean Sea and when we talk about the enlarged Mediterranean, this means that it also includes this area because the Mediterranean Sea is interconnected within the Pacific and we want to further increase this और अब्सेंटेंगा है, और फ्रीजिस करेंगा रिजिस करेंगा है, और यह को करेंगा। for their freedom, so I think that there are many elements which bring us close to each other for the preservation of identity, which is one of the basic conditions to preserve the rights of one's own people. So there's a lot to be working on together, starting from some sectors where we want to enhance our cooperation. Let me mention defense, defense which was mentioned by the Prime Minister, and energy security. India has set up major objectives in this connection. India wants to work in terms of energy coming from renewables, and I think this is a very smart decision and this is a sector wherein we can cooperate and we have full convergence on this. And then we have to mention digital transition. We are working on very important projects which are connecting our two respective countries on this. And then emerging technologies, cyber security, space, these are all strategic issues, sectors on which we want to work together and I think that much more can be done. And we, as the Prime Minister was saying, we have decided to adhere to the Indo-Pacific Oceans Initiative, and we have done so because we firmly believe that in an international scenario which has to be based on rules, respect of sovereignty and territorial integrity, it is very important to guarantee stability and division of an Indo-Pacific which is open and respectful of the rules of sovereignty and of integrity of the nations. And this now brings me to another topic, the major shock that now have been facing, the pandemics and today the international crisis with the Russian aggression on the Ukraine, the impact on world security, the world order which is based on rules and food security, energy security, especially for more vulnerable countries. These are issues which become of the essence now that India has the presidency of the G20 because I think that India can very well represent in terms of even of leadership, represent the requirements of the countries of the global south. And we definitely do want to give a helping hand along this process to India. Prime Minister Modi knows very well Italy's position which is giving full support to the territorial integrity of Ukraine. And we both hope that India, having the presidency of the G20, may play a central role in facilitating a negotiating process for the cessation of hostilities for a just peace. And I think that in the previous Bally G20 summit, it has been important to hold the multilateral community united. And we hope that the Indian presidency can do even more on this and further confirming our friendship. So Prime Minister Modi knows that he can rely on us, on our cooperation, full round support for the upcoming G20 Indian summit, G20 summit. They can rely on Italy, on our government to further enhance our relations. I firmly believe that there's a lot that we can do together and I'm not sure if this will lead me to the approval rate that the Prime Minister Modi has reached. I think he's the most loved one of all around the world. But I mean this has really proven that he has been a major leader. And- . . . . . . . . . झाल झाल